जन्मने एक किताब लिखा था आनंदी और काफी किताब को लोग प्रेम दिये अपना स्नेह दिये और पांच जार से अधी किताबे जो है ऑल लाइन डिक भी चुकी है यह बात करते हैं आनंदी किताब अपने लिखा क्या सोच के लिए और क्या उमीद थी आपको कि इतना ज़ प्रार्ता करती हो इश्वार से कि ये प्यार बना रहे हैं लोगों का और लिखने के पीछे क्या कारण था आपने दाहा तो बस तो कंतियां बोलू भी जो राइटर हूं तो बोले बिना रहने सकती लिखे की आदत है सुईकार नहीं किसी और की कहानी में केवल एक पातर बनतर रह जाना स्रिजन शक्ती से परिपूर स्त्रीमु में स्वयम अपनी कहानी की रचईता अपने स्थितों को संपून है बनाना पस यही सोच करके मैंने लिखा ये कहानी और ये किताब और बहुत कुछी होती है कि अपने मंचन हुआ है और जो लेट्स इंसफाइर भिहार द्वारा उसके संग्रक्षन में जो इतना बड़ा मंच मिला है आनंदी को एक नए स्वरूप से लोगों के साथ जोड़ने का मोना मोहंचाने आनंदी को इतना स्वरूप में लोगों के दिलों तक पुचाया इस सं इस प्रकार में सभी जहां भी है उस तरगी को प्रजोलित कर और उसे और भी ज्यादा शिक्तिशानी बनाए तरसी काम ना है कि आनंदी का जो मुख जो कहानी है तिया है और किस चीज कराद है आनंदी कहानी एक लड़की की है जो चोटी सी गाउ से आती है बहुत विशम परिस्थितियों में पली बढ़ी है तो बड़े-बड़े सपने देखते हैं और इसके सपनों का आतार असे ही है कि उसे तपि कि अपने जपने अपने स्रस्थितिक करनल की स्वेशाता है ओरी बढ़नाद मुख जोρχ ин这 दोह ज्ड़कूअ है कि किताम जो मुख जब देश्रता है था यही था अपने आपको हर परिस्तिती में भी अपने आपको निखार के आगे बढ़ती है यही कहानी के जो में कहानी था आनंदी आप भी पढ़िए अगर समय मिले तो बहुत बहुत धन्यवाद